हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है AD Jharkhand classes में और आज का क्लास है vipritaarthak shabd। ठीक है, vipritaarthak shabd का अर्थ क्या होता है आगे हम लोग देखेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ जो है आप इस क्लास में देखेंगे ये new nagpuri syllabus के अनुसार jssc cgl नगर पालिका औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी, उत्पाद सिपाही, सभी के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। mcq के साथ करेंगे, प्रीवियस ईयर जो भी प्रश्न आया हुआ था उसको सॉल्व करेंगे और डिटेल्स तरीके से देखेंगे, ठीक ना। तो दोस्तों यहाँ अभी हम लोग चलेंगे क्लास की ओर। क्लास से पहले मैं थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देता हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। देखिए अगर आप अभी जो है AD CLASSES App पर, है ना, AD CLASSES App पर आपका फुल नागपुरी टेस्ट चल रहा है, ठीक है, 20+ सेट आपको 149 में ऑफर प्राइस में ये मिल रहे हैं। नागपुरी का FULL COURSE का जो है 399 आपको यहाँ मिलेंगे ऐप पर ही। और फिर झारखंड का जो भी चल रहा है, झारखंड, झारखंड करंट अफेयर्स सारे का टेस्ट चल रहा है 149 में ऑन AD CLASSES App। तो आप लोग नहीं ऐप डाउनलोड किए हैं तो जल्द से जल्द ऐप डाउनलोड कर लें। तो चलिए हम लोग vipritaarthak shabd की ओर चलते हैं। और यहाँ जो है टोटल नागपुरी का क्लास फ्री करवाया गया है, है ना, टोटल क्लास ही फ्री करवाया गया है। तो सबसे पहले अगर आप नोट्स बनाना चाहते हैं तो नोट्स बना लेंगे, क्लास करें, क्लास करें, ठीक है। तो टोटल क्लास है झारखंड और नागपुरी का यहाँ फ्री क्लास। चलिए हम लोग vipritaarthak shabd का अर्थ क्या होता है वो सबसे पहले जानेंगे, है ना। चलिए, तो नागपुरी का जो टेस्ट अवेलेबल है कहाँ है, AD CLASSES App पर। vipritaarthak shabd का अर्थ क्या होता है? vipritaarthak shabd का अर्थ होता है विलोम शब्द, ठीक है। vipritaarthak shabd का अर्थ क्या होता है भाई? विलोम शब्द। और यहाँ सबसे ज़्यादा ये अच्छी बात है कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको दे रहे हैं, ठीक है। क्या चीज़ दे रहे हैं? प्रीवियस ईयर प्रश्न आपको मिल रहा है और इसी से ज़्यादातर देखने को मिलेगा। सो आप इसे रट लेंगे ताकि आपको ये एग्जाम में हेल्प करे, क्योंकि आपका 15 से 20 प्रश्न nagpuri vyakaran से आएगा। 20 से एक्सेस नहीं होने, यानी 20 से ज़्यादा कभी नहीं होगा व्याकरण से, क्योंकि पिछली बार सिलेबस के अनुसार 30 प्रश्न पूछा जा सकता था, लेकिन इसमें बहुत सारा कट किया गया है, मुहावरा ये सब, पहेली, ये सारे चीज़ इसमें कट किया गया है, तो बहुत कम प्रश्न होंगे, ठीक है। अशुद्ध शुद्ध वाक्य को शुद्ध करना, सारे बहुत सारे चीज़ कटे हैं, तो ये ज़्यादा उम्मीद मत कीजिएगा कि भाई इससे ज़्यादा प्रश्न होगा, है ना। तो 15 18 17 यही आएगा, है ना। तो चलिए अभी हम लोग देखेंगे कि अर्थों के विपरीत अर्थ देने वाले शब्द को विलोम शब्द अर्थात ना vipritaarthak shabd कहते हैं। विलोम शब्द को ही विपरीतार्थक, विपरीत यानी कि उल्टा, है ना, विपरीतार्थक यानी कि विपरीत यानी उल्टा, यानी कि विलोम शब्द के बारे में हम लोग चलेंगे। तो चलिए प्रीवियस ईयर प्रश्न को हम लोग देखते हैं। क्या चीज़ प्रीवियस ईयर प्रश्न? फरहर, ठीक है ना, फरहर, फरहर का अर्थ होता है कि एकदम फैला हुआ अच्छा तरह, तो ये गुमसल हो जाता है, मतलब कि गुमसल। बेलूरा जो होता है, मतलब कि जो थोड़ा बेलूरा जिसके पास दिमाग नहीं होता वो बेलूरा होता है, और लूरगर जो बुद्धिमान होता है, ये बेलूरा का होता है मतलब बुद्धिहीन, और ये इसका जो उल्टा हो जाएगा क्या हो जाएगा, बुद्धिमान।
लुइरगर। जैसे यही देखिए, यहाँ निमर, निमर, निमर का मतलब क्या होता है? कमजोर। निमर का मतलब क्या होता है? कमजोर, ठीक है। ये सब प्रीवियस ईयर प्रश्न में मतलब कि आया हुआ प्रश्न है, बहुत सारे बुकों से ये निकाल कर आप लोग के लिए लाए हैं। सब बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर आप लाइए, सर vipritaarthak shabd लाइए, तो सबसे पहले मैंने प्रीवियस ईयर प्रश्न लाया है, ठीक है। तो निमर का अर्थ क्या होता है? तो ये कमजोर होता है, इसका मतलब जोरगर यानी कि मजबूत। आस्ते, आस्ते का अर्थ क्या होता है? आस्ते का अर्थ होता है धीरे, और इसका जो उल्टा होता है आस्ते का जोरे होगा, ठीक है, आस्ते का जोरे। और जोरे का अर्थ क्या होता है? तो जोरे का जो अर्थ होता है यानी कि जोर से, ठीक है। बासी, है ना, बासी जैसे कि पुराना, कहने का मतलब कि बासी चावल, है ना, उसी प्रकार रोका यानी कि टटका, तातल, है ना, गरम गरम, तो ये सब रोका यही होगा। रौद, रौद, रौद का उल्टा क्या हो जाएगा? विपरीतार्थक शब्द बताओ, ऐसे प्रश्न पूछेगा आपको। हम लास्ट में mcq दिखाएंगे कि किस प्रकार से mcq आते हैं, ठीक है, वो चीज़ आपको मैं दिखाऊंगा। तो रौद का जो उल्टा क्या होता है? छाहर, ठीक है, छाह छाईहर, है ना, छाईहर इसका उल्टा होता है। रौद का मतलब होता है धूप, और इसी का उल्टा हो जाएगा छाँव, है ना। चलिए, नरम, नरम का होता, अर्थ होता है एकदम मुलायम, सख्त यानी कि कठोर थोड़ा सा। सस्ता, सस्ता का मतलब होता है सस्ता जो हम लोग हिंदी में यूज करते हैं, इन the same way आपका सस्ता हो जाएगा यहाँ सस्ता, ठीक है। महरंग यानी कि महंगा। अंधार का जो vipritaarthak shabd बताऊं का होई तो इंजोर हो जाएगा। करिया का क्या हो जाएगा? तो करिया का चरका, भाई करिया तो काला, चरका तो उजला, ठीक है। चालाक, चालाक जो होता है तेज होता है। बोका यानी कि बैल, मतलब कि दिमाग उसको समझ में नहीं आना, ठीक है, कोई भी चीज़ बता रहे हैं तो उसको समझ में नहीं आना, है ना। तो मोरल, मोरल का अर्थ क्या होता है कि मरा हुआ, वही इसका vipritaarthak shabd यानी कि विलोम शब्द क्या हो जाएगा? जियत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जियत यानी कि जो वो जिंदा है, है ना। आधा, आधा का अर्थ क्या होता है? आधा ही होता है। गोटा यानी कि गोटा का अर्थ होता है पूरा, गोटा का अर्थ क्या होता है? पूरा। तो आधा का vipritaarthak shabd नागपुरी में क्या हो जाएगा, है ना, तो आधा का vipritaarthak shabd बताऊं पूरा हो जाएगा। किनेक, किनेक कर ना, किनेक कर जो vipritaarthak shabd क्या होगा? बेचक। आपको जब mcq हम लास्ट में बताएंगे ना, उसमें आपसे प्रश्न पूछेंगे, उसमें आपको समय पीरियड देंगे, उसमें आपको कमेंट करना है। आप लाइव देखें या ना देखें, अभी कुछ मजबूरी है जिसके कारण लाइव नहीं आ पा रहे हैं, ठीक है। जब आप लोग सपोर्ट कीजिएगा तो भाई सारा चीज़ हो जाएगा। लाइव आने के लिए बहुत सारे सिस्टम चाहिए, ठीक है। आप लोग सपोर्ट कीजिएगा तो वो सिस्टम ज़रूर आ जाएगा और लाइव ज़रूर आएंगे, है ना, ताकि आप लोग को ये जितने सारे, जितने बहुत सारे बहुत प्राइस रखते हैं ना कोर्स का, वो बहुत ही कम कोर्स होगा, कम प्राइस होगा, कोर्स बहुत ही कंटेंट बहुत ही बेस्ट मिलेगा। अभी भी आपको सबसे बेस्ट यूट्यूब पर जो नागपुरी का अभी पढ़ा रहे हैं ना, सबसे बेस्ट कंटेंट यहाँ मिल रहा है, ठीक है, आप खुद देख सकते हो, है ना। तो जंगला, जंगला का उल्टा क्या हो जाएगा? विपरीतार्थक यानी कि विलोम शब्द क्या हो जाएगा? केवाड़। जंगला का अर्थ क्या होता है? खिड़की होता है। और वही खिड़की का जो एक बार प्रश्न आया था कि जंगला का अर्थ का होवेला ना, इस प्रकार से तो खिड़की होता है, ठीक है। तो खिड़की का जो यानी कि जंगला का उल्टा क्या हो जाएगा? खिड़की का उल्टा केवाड़ हो जाएगा, यानी कि दरवाजा, केवाड़ी हम लोग गांव में बोलते हैं। यही चलिए हम लोग अभी और है प्रीवियस ईयर और प्रश्न है, ठीक है। फरहर, तो फरहर तो हम लोग पढ़ ही लिए थे। गड़ाल यानी कि गड़ा हुआ, ठड़ाल यानी कि खड़ा, है ना। हदकल, हदकल का मतलब होता है कि जैसे कि आग हदक गया, ऐसे हम लोग गांव में बोलते हैं कि आग हदक गया यानी कि आग जल गया, ठीक है। लकड़ी में आग हदक गया, है ना, यानी कि लकड़ी में आग जल गया। तो हदकना यानी कि जलना, और इसी का अर्थ जो उल्टा होता है, विलोम होता है, विपरीतार्थक होता है, निझल होता है। क्या होता है? निझल होता है। चाकर, ठीक है, चाकर का अर्थ होता है मोटा, है ना, और यही हो जाएगा इसका विलोम क्या हो जाएगा? पातर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पातर। ऐल फैल, है ना, मतलब कि ये ऐल का अर्थ होता है मतलब कि एक कंजस्टेड एरिया होता है ना, congested, I think congested oil का, और फैल यानी कि पूरा फैला, है ना। घाटल का जो विलोम होगा ठुराल होगा, घाटल का क्या होगा? ठुराल होगा। ढंग ढंग तो डब डब, भाई देखिए ढंग ढंग का अर्थ होता है खाली, है ना। ढंग ढंग का अर्थ क्या होता है? खाली होता है। क्या होता है? खाली होता है। यही चलिए नेक्स्ट हम लोग प्रीवियस ईयर प्रश्न की ओर चलते हैं। छिनगल, छिनगल का विपरीतार्थक, सारे आप ये वर्ड को पूरा याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा, है ना, पूरा वर्ड को रट लेना है। छिनगल का जो विपरीतार्थक शब्द बताऊं, ऐसे होगा प्रश्न, छिनगल का विपरीतार्थक शब्द बताऊं, इस प्रकार से प्रश्न आएंगे। तो छिनगल का जो विपरीतार्थक शब्द होता है मिसाल या फिर मिसाल, ठीक है, लेकिन ये सही होता है, ठीक है ना। दोनों ऑप्शन है, दोनों में से दोनों मारिएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट कोका, कोका का अर्थ होता है गूंगा, कोका का अर्थ होता है, ठीक है, गूंगा यानी कि जो ज़्यादा नहीं बोलता है वो, और लबरा यानी कि इसका जो उल्टा हो जाएगा कोका का, यानी कि लबरा यानी कि बहुत ज़्यादा बोलने वाला, है ना। चलिए पाठा का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो पाठी होगा। पाठा का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? पाठा हो, पाठी होगा। यही काड़ा का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? काड़ी होगा। काड़ा का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? काड़ा होगा, है ना। चलिए और भी है, जैसे कि बिहान का, बिहान तो हम लोग जानते हैं कि सुबह सुबह, इसका विलोम क्या हो जाएगा? सांझ। देरी, देरी की यानी कि देर से, और झटे यानी कि तुरंत। झटे नागपुरी में क्या कहते हैं हम लोग? तुरंत कहते हैं। झटे को नागपुरी में क्या कहते हैं भाई? तो हम लोग तुरंत कहते हैं। झटे को क्या कहते हैं? तुरंत, है ना। यही पातर, पातर का मोट। चोख, चोख यानी कि तेज धार वाला। यही भोथर यानी कि भोथर, जैसे कि टांगी जब भोथरा जाता है, पत्थर पर हम लोग टांगी को, धार को मार देते हैं तो भोथरा जाता है, वही भोथराना। गुमन मुही, गुमन मुही जो ज़्यादा नहीं बोलती है, ठीक है, उसको कम बोलने वाली गुमन मुही कहलाती है। और वहीं लबरी इसका विलोम शब्द हो जाएगा गुमन मुही का, ठीक है, तो लबरी है ना, यानी कि गुमन मुही का विलोम शब्द विपरीतार्थक शब्द क्या हो जाएगा, लबरी हो जाएगा। साइत का यानी कि शांत होता है, साइत का, साइत का यानी कि शांत होता है। और गुइल यानी कि हल्ला शोर करना, हल्ला, हल्ला यानी कि शोर करना, है ना, यानी कि साइत का जो विपरीतार्थक शब्द हो जाएगा गुइल होगा। चिकन का जो नागपुरी में चिकन का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा, खद खुदरा, ठीक है, क्या हो जाएगा, खद खुदरा, है ना, खद खुसरा, ठीक है, खद खुसरा, क्या हो जाएगा, खद खुसरा। यही देखिए डब डब, डब डब यानी कि भरा हुआ, ढंग ढंग यानी कि खाली। ढांगा ढेपचा, ढांगा का अर्थ क्या होता है ये आपको बहुत बार बता चुके हैं, ठीक है। ढांगा का अर्थ क्या होता है आप बताइए कि नाटा या नटरी या लंबा, ठीक है, आप जल्दी बताइए, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, है ना, कि जो अभी और भी प्रश्न आते हैं ना उसको प्रैक्टिस करेंगे। नरम का क्या होगा विपरीतार्थक विलोम, तातल, स्पीडली करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको देखनी है, टोटल वीडियो देखनी है। ये जो जितने हैं इम्पोर्टेंट, इससे बहुत सारे हैं, बहुत बुक में बहुत सारे हैं, लेकिन आपको जो जेन्युइन चीज़ था वो चीज़ आपको vipritaarthak shabd बता दिया गया है, ठीक है। तो अभी हम लोग देखते हैं कि नवा का क्या होता है विलोम पुराना, राजी का रुसेक मतलब राजी यानी कि भाई वो मान गया, रुसेक यानी कि रुसना। पाकल का कांचा हो जाएगा विलोम। कांदिक का हासिक, कांदिक यानी कि रोना होता है, हासिक यानी कि हंसना। भोरल यानी कि पूरा भरा हुआ, ढंग ढंग यानी कि खाली होता है। यही कंजूस का जो विलोम शब्द हो जाएगा नागपुरी में दानी होगा। साहसी का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा, डरगुहा, ठीक है। ये चीज़ आपको याद कर लेने हैं, ठीक है, जो चीज़ आपको याद एकदम कर लेने हैं वो चीज़ आपको बता दिया जाएगा। जैसे कि बियारी का यहाँ कलवा, वो आएंगे तो सारी चीज़ देखेंगे। गरुआ का क्या होता है, ठीक है, गुरुआ गरुआ सब अलग अलग होता है, ठीक है। तो यहाँ गरुआ यानी कि गरु यानी कि भारी, भारी है यहाँ बोल रहा है, गरुआ यानी कि ये हलुक यानी कि हल्का, ठीक है, तो ये भी आप याद कर लीजिएगा। निर्गुण का क्या होता है, सगुन, ठीक है। तोपल का उटकल, ठीक है, ये भी जिसमें स्टार दे रहे हैं वो आप जरूर याद करिएगा, है ना। तोपल यानी कि ढका हुआ, उटकल यानी कि उखाड़ा हुआ, है ना। चलिए बियारी, बियारी का अर्थ क्या होता है ये भी आपसे प्रश्न पूछ देता है नागपुरी में। तो बियारी का जो अर्थ होता है रात का खाना को हम लोग बियारी कहते हैं, और यही सुबह का खाना जो बनता है उसको कलवा कहते हैं, ठीक है। सुबह का खाना को क्या कहते हैं, कलवा कहते हैं। तो बियारी का जो विलोम हो जाएगा क्या हो जाएगा, यही कलवा हो जाएगा। ढांगी, ढांगी का क्या होता है? तो ढांगी यानी कि देखिए वहाँ ढांगा था यानी कि लंबा हो जाता वहाँ, यहाँ लंबी है तो ढांगी का अर्थ होता है लंबी और ढेपची का अर्थ होता है नाटी। चलिए यही आप आपसे प्रश्न पूछे थे ना, जो कि आप नहीं बताया अभी तक कमेंट करके। तो ढांगा का अर्थ होता है लंबा, ढांगा क्या अर्थ होता है? लंबा, यही ढेपचा नाटा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। हेठे, हेठे यानी कि नीचे होता है। हेठे का मतलब क्या होता है नागपुरी में? नीचे होता है, है ना, क्या होता है? नीचे होता है हेठे का। तो इसका जो विलोम हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऊपरे। बियारी कलवा। हंदकेक, हंदकेक निनियायक। लाठी का क्या हो जाएगा? ये देखिए ये चीज़ आपको याद करने हैं। लाठी का क्या हो जाएगा विलोम? ठेंगा हो जाएगा। जंगला, जंगला का हम लोग पहले ही बता चुके हैं, केवाड़ हो जाएगा। ढेबुआ, ढेबुआ का अर्थ होता है ये, ये विलोम रुपया, ठीक है। खस्ताल ना, खस्ताल का विलोम क्या हो जाता है? ठीक है, खस्ताल का विलोम क्या होगा? खस्ताल का विलोम क्या होगा भाई? तो अहगर्जू होगा। क्या होगा? अहगर्जू। यही अंधेरिया, अंधरिया का जो vipritaarthak shabd होगा इंजोरिया होगा। जोड़ा का, जोड़ा यानी कि एक जोड़ा, फूटा यानी कि अलग अलग। यही बूढ़ा का अपोजिट हो जाएगा, विलोम हो जाएगा, छुआ हो जाएगा। गछ का हो जाएगा, गछ यानी कि पेड़ पौधा, बुदा, इसका अपोजिट हो जाएगा। ये चीज़ आप रट लेंगे, ठीक है। ननका, ननका का क्या अर्थ होता है नागपुरी में? ननका मतलब पतला होता है, इसका विपरीतार्थक मुटका हो जाएगा, ठीक है। हदकल, हदकल का ये होता है, हदकल यानी कि आग हदक गया, जल गया, अब बूतल यानी कि भीतना, ठीक है। चलिए थुल-थुल का अर्थ क्या होता है? तो थुल-थुल यानी कि मोटा होता है, इसका शरीर मोटा गया, इसका शरीर थुल-थुल हो गया है, है ना। तो ये लिटिर पिटिर, इसका जो विलोम हो जाएगा थुल-थुल का लिटिर पिटिर हो जाएगा, यानी कि पतला। चलिए आगे हम लोग चलते हैं। गुमन मुही यानी कि न बोलने वाली, तो इसी का गुमन मुहा यानी कि न बोलने वाला। लबलबी का क्या होता है? चुलबुल, है ना। और लबलबिया का जो इसका जो लबलबी का vipritaarthak shabd हो जाएगा लबलबिया, तो ये चुलबुली। नेक्स्ट फड़फड़ी का vipritaarthak shabd बताऊं तो फड़फड़िया हो जाएगा। फड़फड़ी का अर्थ क्या होता है? बकबक करने वाला, यानी कि फड़फड़िया हो जाएगा बकबक करने वाली। साइत का vipritaarthak shabd क्या होगा? तो साइत यानी कि शांत होता है और इसका vipritaarthak shabd गुइल होगा, यानी कि हल्ला करना। चलिए चिकन का खस खद खुसरा यानी कि रुखरा। डब डब जो भरल है, ढंग ढंग खाली। घाटल यानी कि फैला हुआ और ठुराल यानी कि जमा। गांजल यानी कि किसी तरह से जमा किया हुआ और चुपताल यानी कि ढंग से जमा किया हुआ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट फरहर गुमसल, हंदकल निझल, मिसाल छिनगल, मिसाल यानी कि मिला हुआ, छिनगल यानी कि अलग अलग किया हुआ। नरम सकत यानी कि नरम सकत, ये सब पहले ही बता चुके हैं। निमर जोरगर यानी कि कमजोर होता है, इसका मतलब जोरगर होता है। धाइर माझे, धाइर का मतलब होता है किनारे, माझे का अर्थ होता है बीच, यानी कि धाइर का विलोम हो जाएगा बीच में। आगे पाछे, चोख भोक्टो, भोक्टो का अर्थ होता है बहुत है। तो दोस्तों आपका यहाँ कंप्लीट हुआ ये विलोम शब्द। और भी आपको जैसे कि आप नागपुरी भाषा एक व्याकरण था, ठीक है, बहुत पहले, उससे आपको प्रैक्टिस एक बार करा दिया जाएगा, वो बुक से कर लीजिएगा खुद से, ठीक है। एक बार आपको देख लेने हैं।
जैसे इससे आप तो प्रश्न नहीं छूटेंगे और किस प्रकार से प्रश्न आते हैं वो चीज़ आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। आपको रास्ता दिखाया जा रहा है, है ना, रास्ता दिखाया जा रहा है। आप जैसे देखिए कंजूस, है ना, इस प्रकार से प्रश्न आते हैं। कंजूस शब्द का vipritaarthak shabd बताऊं, आपको मैंने बताया है, ठीक है, सारे चीज़ आपको पढ़ा दिए हैं। आपको सिर्फ कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। आप बोलते हैं सर आप टाइम नहीं देते हैं हम लोग को, सर लीजिए टाइम कि कंजूस शब्द का vipritaarthak shabd बताऊं, जल्दी बोलिए। ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा, कौन होगा जल्दी बताइए। चलिए इतना समय एनफ है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, दानी। मैं सिर्फ ये बताया हूँ, लेकिन आप लोग के लिए जो आगे का टेस्ट होगा सिर्फ आप, आप ही लोग के लिए होगा, है ना। चलिए, साहसी शब्द कर विलोम शब्द बताऊं, साहसी शब्द कर विलोम शब्द बताऊं, जल्दी बताइए। A B C D, comment section में कमेंट करिए क्या हो जाएगा। डरगुहा, डरगुहा मैंने पहले ही बताया, साहसी का जो होता है डरपोक, डरगुहा यानी कि डरपोक। गरुआ, गरुआ का सबसे पहले अर्थ अगर आपसे पूछे तो गरुआ का अर्थ क्या होता है, ठीक है, तो गुरुआ नहीं है, ठीक है, गुरुआ होता तो गुड़ हो जाता। तो यहाँ देखिए गरुआ है, तो गरुआ का जो अर्थ होता है गरु, हम लोग गांव में बोलते हैं गरु यानी कि बहुत गरु लागत हो, ठीक है, ऐसे बोलते हैं। तो गरु यानी कि भारी, भारी, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा, ठीक है, विलोम शब्द, इसका अर्थ तो हम लोग जान गए कि गरुआ का अर्थ क्या होगा, भारी, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा, हलुक, है ना, ऑप्शन नंबर सी। समय मिल रहा है ना आंसर देने भर। चार नंबर प्रश्न, मालिक शब्द कर vipritaarthak shabd बताऊं, आंसर क्या हो जाएगा, option number A B C D. जल्दी बताएं, आप लिखें कि कौन सा आंसर होगा। हम ऑप्शन क्यों नहीं बता रहे हैं, क्योंकि आपका माइंड में वो गलत चीज़ प्रोसेस ना करे, इसके चलते मैं ए बी सी डी केवल बता रहा हूँ। तो इसका vipritaarthak shabd क्या हो जाएगा, ये आप लोग पर छोड़ दिए। चलिए सारा चीज़ पढ़ाया हुआ है। नेक्स्ट आपका है मालिक शब्द कर विपरीतार्थक शब्द बताऊं, मालिक शब्द कर, तो ये तो हो गया। निर्गुण शब्द कर उल्टा का हुई, निर्गुण शब्द कर उल्टा का हुई, है ना, जल्दी बताएं। सद्गुण होगा या सगुण होगा, ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। सारा चीज पढ़ा दिया गया है। अंधरिया शब्द कर विपरीतार्थक शब्द बताऊं, ठीक है, अंधरिया शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा जी, क्या होगा जल्दी बताएं। vipritaarthak shabd अंधरिया शब्द का क्या होगा? इंजोरिया हो जाएगा। यही जोड़ा शब्द का उल्टा शब्द नागपुरी में का होगी? देखिए इसी प्रकार से प्रश्न आ जाता है भाई, है ना, इसी प्रकार से प्रश्न आता है। तो जोड़ा का मैंने क्या बताया, बताया था अभी, क्या हो जाएगा इसका? फूटा हो जाएगा। चलिए यही बूढ़ा शब्द कर उल्टा शब्द नागपुरी में का होगी? तो बूढ़ा शब्द का नागपुरी में क्या हो जाए? छुआ हो जाए, ठीक है, उल्टा यानी कि विलोम यानी कि vipritaarthak shabd. यही चलिए 9 नंबर देख लेते हैं। गच्छ शब्द कर उल्टा शब्द नागपुरी में का होगी? गच्छ, गच्छ, ठीक है, ए बी सी डी। ये आप कमेंट सेक्शन में 9 का कीजिएगा, 9 का ए बी सी करके लिख दीजिए। ननका, ननका का तो पहले अर्थ बताइए आप लोग, ननका का मैंने अर्थ क्या बताया था, ननका का अर्थ क्या मैंने बताया था, ठीक है, ननका का अर्थ मैंने पिछले बार क्या बताया था, अभी क्लास में ही अभी बताया है, ठीक है। तो इसका विलोम क्या हो जाएगा? विलोम शब्द हो जाएगा मोटका, ठीक है। चलिए तोपल शब्द कर विलोम शब्द बताऊं, तोपल, ठीक है, तोपल शब्द कर विलोम जो है शब्द देवल में से कौन हुई? तोपल शब्द कर विलोम शब्द देवल में से कौन हुई? ए बी सी डी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा जल्दी बताएं। ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा, यानी कि उटकल, यानी तोपल का जो vipritaarthak shabd होगा ये क्या हो जाएगा? उटकल हो जाएगा। यही देखिए हदकल, ठीक है, हदकल शब्द कर उल्टा शब्द देवल में से बताऊं तो हदकल शब्द का उल्टा शब्द देवल में से कौन होगा, बताएं जल्दी। चलिए इसी प्रकार से आप लोग बताएं, ठीक है, सारी चीज आपको बता दिया गया है। बियारी का विलोम शब्द देवल में से कौन होगी? बियारी का विलोम शब्द जो है क्या होगा, ठीक है, ए बी सी डी, यानी कि क्या होगा? कलवा होगा इसका आंसर, क्या होगा? कलवा। नेक्स्ट, हन, हंक देख शब्द कर विलोम शब्द बताऊं, ठीक है, हंक देख, ठीक है, ए बी सी डी। जल्दी ये भी कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करें। लाठी शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? लाठी, ठीक है, लाठी का मतलब क्या होता है ये चीज बताएं। लाठी शब्द का विलोम शब्द क्या होगा? ए बी सी डी। लाठी का अर्थ क्या होता है? सोटी पहना, लेकिन इसका अर्थ क्या होता है? चलिए जंगला शब्द कर उल्टा शब्द बताऊं, आपको बहुत सारे आप बताइए नहीं कर रहे हैं, ठीक है, बता ही नहीं रहे हैं, आपको लास्ट में बताया जाएगा, इतना आपके पास टाइम है, ठीक है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिए। बहुत सारे स्टूडेंट सर की टाइम नहीं देते हैं, सर टाइम नहीं देते हैं, दे दिए ना टाइम, ये सब सारा चीज़ कराया गया है। जंगला शब्द कर उल्टा शब्द बताऊं, जंगला, तो जंगला का अर्थ क्या होता है? हाँ, तो जंगला का अर्थ सबसे पहले खिड़की होता है, ठीक है, तो खिड़की का उल्टा क्या हो जाएगा? केवाड़, यानी कि दरवाजा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ढेबुआ का अर्थ क्या होता है? रुपया। ढेबुआ का अर्थ जो विलोम शब्द है देवल में से कौन होई, तो रुपया होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आपके जो है यहाँ प्रश्न होगा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ठेंगा होगा, लाठी का। अभी सारे आपको बता दे रहे हैं। हंदके का क्या होगा? निनियायक, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। यही आप देखिए हंदके का, चलिए हदकल, हदकल का क्या होगा, है ना, बुतल।
नेक्स्ट, तोपल का क्या हो जाएगा? उटकल। यही नन का मतलब होता है कि पतला, ननका का अर्थ क्या होता है? पतला, ठीक है। और इसका जो हो जाएगा मोटका हो जाएगा। तो दोस्तों आपका यहाँ जो है टोटल ये vipritaarthak shabd समाप्त हुआ। अगर और आप चाहें तो और भी एक प्रैक्टिस के लिए मैं क्लास ला दूंगा, लेकिन आपके लिए ये एनफ है समझने के लिए। इससे ज़्यादा और प्रीवियस ईयर जो भी है वो रट लीजिएगा, है ना। तो यहाँ दोस्तों आपका समाप्त हुआ vipritaarthak shabd. ये आपको वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेंगे। और AD CLASSES App पर आपके सारे चीज़ अवेलेबल हैं। कोर्स नागपुरी का FULL COURSE, उत्पाद सिपाही का भी यहाँ कोर्स अवेलेबल है, ठीक है। उत्पाद सिपाही के लिए आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। जो अभी उत्पाद सिपाही का देना चाहते हैं और दे रहे हैं वो भी इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नागपुरी और हिंदी का दोनों सिलेबस यहाँ अवेलेबल है, आप इस नंबर पे कांटेक्ट करें, ठीक है। AD CLASSES App पर आपके FULL COURSE का जो है 399 है। यहाँ फुल टेस्ट चल रहे हैं जो 149 है, और 149 में झारखंड जी के, ठीक है, बहुत सारे झारखंड टेस्ट सीरीज सारे चीज़ हैं। तो दोस्तों चलिए इसी के साथ आपका ये क्लास समाप्त होता है। धन्यवाद वाचिंग फॉर this video. जय हिंद, जय भारत।